नमस्कार, KP Teacher Academy आपका हार्तिक स्वागत है आज हम EBS Pedagogy का 30 Question का एक जवर्जास सेसर लगाएंगे जो कि Seated परिच्छा को दर्श्टी से बहुत ही महतपूर होगा वीडियो को Like and Share करें अपने दोस्तों को साथ में जिसे जो भी Student Seated परिच्छा को त्यारी कर रहे हैं कविताओं और कहानी कतन का उप्योग या प्रियोग करना साहिता करना है फर्स्ट ऑप्शन है पाठ को अनंदय और रोचक बनाने में सेकेंड इस्थानियों और बैस्विक स्थर पर संसार की पकरति को खोजने और कलपना को करने की योगता को बढ़ाने में थारड विद्ध्यारतियों में नियत बासा एवं स éénसेकित विविताओं का ध्यान रखने में थार्थ सहीत सामें विद्ध्यारतियों की उजर्या करने में तो क्व्षն नहीं बोला या रहा है कि पर्यावड अध्यण कक्छाव में संग्रपणा को इसपष्ट करने के लिए कहानी और कबिता को क्या कथन है क्या उप्योग है तो जैसे कि मैं बात करने कहानी और कबिता उसे बच्चों में कैं Ñ चिंतन प्रक्रिया कलपना सकती का बढ़ावा योगता मिलती है दूसरा का प्राकरती अप्रत खोजने की रिए अग्रचव होते हैं तो इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर हो जाएगा सेकेंड वाला इस्थानियों बैसिव के स्थरप संसार की प्रकरतियों खोजने और कलपना करने की योगता को बढ़ावा दिने मेंजा करेक्ट आंसर हो जाएगा नेक्स वोशन देते हैं बीडियो को लाइक हैं स्विए करते हैं हधियात में स्विएगात में अधिगम में पुराने एवं अधिक दच्छ बिद्यारती छोटे एवं कम कुशल बिद्यारतियों का आंकलन करते हैं यहां पर सहयोगात में अधिगम की बात की जा रही है और अधिक दच्छ और यहां कम कुश्य पतारत्यों का आंकलन की बात की जा रही है तो फर्स्ट अप्स ने समूव में दुंद, सेकिंड है गयन पृत्यों कुता, थर्ड है उच उपलब्दी और स्वय गरिमा, फोर्थ है उच नैतिक विकास तो जैसे कि हम यहां पे अधिगम सहयोग की बात की आ रही है तो जहां उच उपलब्दी और स्वय गरिमा की बात चीज आ आखलन आ रहा है तो यहां पे इस दाख करेक्ट आंसर हो जागा हमारा थर्ड वाला तो नेक्स वोशन देखते हैं बीडियो को लाइक करते हैं साथी जात में सीमा प्रतेक पार्ट को रट का तुरंत सीख लेती है जबकि लीना, चर्चा एवं वेन स्टोरिमिंग, मस्तिस्क लोडन की बाद प्रतेक पार्ट को समझती है वह है कि विकास अत्मिक सिद्दानत की और संकीत करता है तो जो सीमा है क्या करती है पार्ट को रट लेती है लेकिन जो लीना है तो वो चर्चा करती है उस पार्ट पर और मस्तिस्क लोडन की बाद की होती है और उस पार्ट को किया समझती है और ये जो विकास का विकास अत्म सिद्धान्त की वो संकीत कर रहा है तो फर्स्ट आप्सन है हमारा सामन से सिस्ट की ओर सेकींड है निरंतरता थर्ड है अंतर समंध फोर्थ है बैक्तिक विनिता तो दोनों में देखा गया है कि एक तो समझ कर रही है और एक पढ़ कर रही है तो यहाँ पर इस पर्स ट्रूप से दिखाए दे रहा है यहाँ पर बैक्तिक विनिता की बात हो रही है तो नेक्स्ड न Snow देखते है वीडियो को लायक करते हैं सात्य सातमे है नेम्ली मैं से रोगों का वह समूच नीई है जो मच्छर से फालता है कि कौश्चन हम सा समूच जो मच्छचों के तारा फेलता है तो फ़स्ट प्सन है डेंगूused इंगू hed inuardカンタ तर्ड है malaria dango heausa for the malaria चिंगार म्यादि भुखारम थौ मच्छ्छों सब्सक्राइब करते हैं जिससे आपको वीडियो मिलती रहें सांप के संदर्म में सही कतन चॉइस कीजिए चुनिए फर्स्ट है यह हमारे देश में चार प्रकार की साफ पाए जाते हैं या जहरीले साफ पाए जाते हैं दिये नागा कोप्रा जहरीले साफ का एक समूह है जहरीले साफ के चार खोगले दात होते हैं जब साफ किसी बैक्ति को काटता है तो जहर इन खोगले दातों से उसके सथीर में चला जाता है डिया सांप के काटने की दवाई सांप के जहर से बना जाती है तो यहां पर सांपों के कथन चोईस करने संदर्म में जैसे कि हमारे देश में केवल चार प्रगाज़ सांप पायाती है तो यह फॉलो कर रहा है कोबरा के जहरीली प्रिजाती होती है यहां पर बात कर रहा है, साप के 4 खोकले राद होते हैं, यहां पर 4 नहीं 2 खोकले राद होते हैं, जो कोई व्यक्तिक को काटने में और उसका सरीर, जहर कहा है, सरीर में चला जाता है तो 2 होते हैं, पर 4 नहीं तो C आगा, फॉलो नहीं कर रहा D क्या है, साप के काटने की दवाई जो के साप के जहर से बनाई जाती है तो यह भी follow कर रहा है, तो यहाँ पे हमारा answer निकलता है A, B और D तो A, B, D हमाई कहां दिखाए दे रहा है, 3rd में, तो इस ता correct answer है हमारा 3rd वाला तो नेक्स टोशन देखते हैं, वीडियो को like and share करते हैं, नियम रितमे से petroleum से सही अविलेच्छल चुनिए तो petroleum की अविलेच्छल की choice करनी की बात हो रही है यहाँ भी question में तो first option है अच्छी गंद का पतला, नीला, रंगीन, द्रब, second है बिना गंद का गाड़ा, तथा गेरे रंग का तरल, third है बदबूदार, गाड़ा, गेरे रंग का तेल, fourth है बदबूदार, पीला, पतला, पीला, द्रब तो बहुत सारे student के fourth वाला लगाएंगे, बगर यह answer हमारा incorrect हो जाएगा, wrong answer हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हम petroleum के सही चुनने की बात हो रही है, क्योंकि यहाँ पर पीला, पतला, पतला, नीला और रंगीन, जो कि हमारा first में दिया गया है, इससा cranked answer हो जाएगा हमारा first व देखते हैं, बीडियो का लाइक करते हैं हधियात में, मदवनी चित्रों को बनाने के लिए चित्रकारों द्वारा उपयोग की जाने वाले रंग, तो मदवनी चित्रों की बात की जा रही है, और चित्रकारों द्वारा कौन से रंग प्रयोग की जा रही है, तो मदवनी क् जिल्ला है जो कि बिहारम पड़ता आपको पता चलिया होगा है तो जैसे कि फर्स्ट अप्शन देखते हैं कि सोने चानी को गोल कर बनाए गई पैंट कि सेकेंड है पिसे हुए चावल की रंगीन गोल थर्ड है बिसे अस पकार से बने हुए पोस्टर रंग फूर्थ है अत्यॉत्तम गोडवतता चाक पैंट तो यहां पर बदवनी की चेंपा चलिया है बदवनी के वारे में तो यह क्या बिहारमें तो आपको आइडिया लग जिया होगा कि यह अंसर कहा पर होगा तो अज़नी सक्रेक्ट हो जागा हमारा second वारा क्योंकि यह चावल क यह गोल के बनाए जाती है जो कलरफुल होती है उर्णी से मध्वनी चित्रकला की जाती है तो नेक्स्ट वोशन देखते हैं वीडियो को लाइक करते हैं सथ जहात में डिसलेक्सिया मुखित है किसकी समस्था की साथ संबंदित है तो डिसलेक्सिया वारे में पूछा गया है तो फर्स्ट वोप्चन है बोलने और सुनने, सेकेंड है पढ़ने, थर्ड है सुनने, फॉर्थ है बोलने तो डिसलेक्सिया है हमारे पढ़ने संबंदी भीकार होता है इसला क्रेक्ट आंसर हो जागा, नेक्स्ट वोशन दिखते हैं पर्यावर अध्यन की पार्थ पुस्त पर्यावर अध्यन की सिछच को फर्स्ट अच नहीं है बच्चों को दृष्टि कौन को सुईकार करना तो बात कर देए तेक्षेरों को यह दो और नवीन प्रयोग जो बात करनी चाहिए नभीन खोचोंपर ध्यान देना चाहिए तो इसतर्थ हमारा अंसर हो जाएगा थाड़ बाला विशेश्थ प्रेवहब पर ध्यान देने की आवश्चकता हो गी नहीं चाहिए हैं नेक्स टोशन देखते हैं वीडियो को लाइक करते हैं स्प्रात्यात्य थाथ में किस तरफ ब अवदिक परिच्छा हैं तो यह परिच्छों को बात हो रही है तो इसे हम अठा देंगे कि NCF के अंगेंस्ट जा रहा है नेक्स्ट बात देखते हैं जैसे ग्रेक कारे जो बात हम पर इच्छे हैं तो यह भी वारा इसना बेटर नहीं है सबसे इसा बेटर हो जाएगा थर्ड वाला इसा पॉर्टफोलिय इसा करेक्ट हो जाएगा सबसे उच्छम उत्तम विदी होती है अगर आपको ऑप्सन में पॉर्टफोलियो दीख जाए पॉर्टफोलियो पर तो 99% केस में हमारा अंसेजदा करेक्ट होगा पॉर्टफोलियो लेक्स वोचन दिखते हैं वीडियो को लाइक करते हैं हाथ याप में एक सिच्चक पणाते समय सरभ द्रश्य सामिक्रियों एवम सारे गतविदियों का प्रयोग करता है क्योंकि ये फväस्ट है अधिकम ब्रद्दी में अधिक्तम इंद्रों का उपयोग करते हैं साइक्च beliefs को आराम उपलब्द कराते हैं थर्ड है प्रभावी आंगलनों को सुगम बनाते हैं, फोर्थ है विध्याति को दिशा परवर्तन उपलब्द कराते हैं, तो यहां पर क्या कर रहा है, एक टीचर धरश्य स्रब सामिग्रिवा प्रयोग कर रहा है, और सारे गत्य बिद्यों का भी प्रयोग कर रहा है, तो यह सबसे बेस्ट रहा है, तो कौन सा होगा, फर्ष्ट परयावड अध्यर्म पढ़ाने की बिद्या है, समझते हैं, यह कोश्चन नेगिटिव में पूछा गया है, सीटेट में ऐसा बहुत होता है, तो कोश्चन को एक बार बी केरफुली पढ़ें, तो कौन सा होगा, फर्ष समस्या समादान, यहां पर एक को छोड़का तीर इसे फॉलो कर रहे हैं, परयावड पढ़ाने की बारे में, यह कोश्चन पूछा जा रहा है, तो जैसे कि हम सर्योगात में अधियम की बात करें, तो यह ग्रुफ की बात कर रहा है, तो यह पॉस्टिव की तरफ जा रहा है तो इसके यही कारण है कि यहां पर यह वाला आंसर हो जाएगा, तो नेक्स टोशन दिखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं, हतियाद में, चैनल को सब्सक्राइब कर लाएं, बेलागरू प्रैस करने, जिसको आगाम वीडूड आपको प्राप्त होती है, के अलावा बच् सेम पूछा गया है, के अलावा, मतलब तीन ही से यहां फॉलो कर रहे हैं, और एक फॉलो नहीं कर रहा है, बच्चे के विकास के आकार देने के लिए बात आवड़ी कारकी बात की जा रही है, जब बच्चे के विकास की बात करेंगे, तो फर्स्ट अप्सन है सिच्छा की बच्चे का बिकास से होगा, बच्चे का बिकास से कोई भी एफेक्ट नहीं पड़ेगा, यहां पर यह नहीं सोचे नहीं है, यह बच्चे के विकास की बात कर रहा है, तो सारे गठन इससे इंक्लूड़ा नहीं, यहां पर सारे गठन ने ओप्शन में दिया गया है, इसकी सिच्छा देनी की वेवस होगा ना कि सारे गठन देनी की विश्ची का विकास हो जाएगा ऐसा नहीं है इसा हमारा question के coding answer हो जाएगा थरवाला तो next question देखते हैं वीडियो को like करते हैं हाथ यहाथ में कक्छा में एक प्रवाबी सिच्छड अधिगम प्रिकरिया होती है जब बच्चे जब सिच्छक बच्चों के ज्यान को पढ़ाई जाने वाली नई संगलपना के साथ जोडने में साहिता करता है इसके पालसव में निहरतिक उद्धिश हैं को बढ़ावा देना तो फर्स्ट अप्स ने विद्ध्यार्ती स्वेतिता सैकें पुनरवालन थोड़े ज्यान का सह संबंद एवं इस्थानंतर फोर्थ है बैक्तिक विन्नता तो यहाँ पर बात किया रही है जब एक कक्छा में होती है जब सिचक बच्चे के जियां को पढ़ा जाने वाली नयी संक्लमना को जोडने की बात की जा रही है तो यहाँ पर क्या हुआ उसके निहत उद्धिश्य वो नय ज्यान का सह संबंद इस्थानं दरु करना चाहता है उस दो फो नेक्स टोशन देखते हैं पीडियोग तो लाइक करते दोेतों स्यात्रों कि रोहन कि विध्यावला में एक विध्यार प्रशाचिन का पाली कि विध्यार्थ szon कि उप्यूक्त है तो मुषला विध्यार्थी विध्यारति विध्यारति लोगने एक स्टूड़निट है उसके बिद्धियाल में कि विज्ञार प्रदशी कराई गई तो इसका उद्देश्य क्या है तो इसका उद्देश्य है कि बच्चों को क्रेवटी की तरफ ले आजए बच्चे का करेंगे मॉट्टल वोनाएंगे बच्चे वुस्पा सक्क्री विर्वी तोप में किया गया था सही कतन चुनिए मेरे कांसा तामा और समागा और संतर तहीं कि हुआ है जैसे कि फर्स्ट में टिन कोपर तामा कई बात की है तो यह वाग कोशन करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट वाला क्योंकि आप जो कांसा है वो तावा और टिन की मिस्रिधातु होती है जो मिलकर बनाई जाती है तो हमारा नेक्स कोशन देखते हैं वीडियो को लाइक एंट से लेक आतने साथ जात में चैनल को सस्क्राइब करें वेला अगरो प्रैस करें जिसे आखो आगाई मीडियो मिलती रहेंगे प्र प्रश्ट ऑप्षिन है अपसारी चिंतन सेकेंड एंड लेंग थर्ड अनकुरर्ण फॉर्ट अभिसारी चिंतन तो यहां जब क्रेवटी की वात आ रही है स्यामक है यहां पर इस्ट्यूएंट है तो वो प्रियोग और प्रियोगात्मत निश्पादन में वह का सर्वस्ट सारी चिंतन है क्रेवटी हमारी किसमें आती है अब सारी चिंतन में आती है तो नेक्स वोशन देखते हैं वीडियो को लाइक करते हैं अलवुरिनी जिस देश से आया उसका नाम है फर्स्ट आप्स ने उजयकुबिस्तान सेकेंड है ओमान थर्ड है अफगनिस्तान यह हमारे देश में एक यात्री के तोर पर आये था और हमारे देश को उपर इसने बुक लेकी थी जो की एक क्या उजयवकिस्तान का यात्री था जिसना हमारा करेक्ट आंसर हो जागा फर्स्ट तो नेक्स टोशन देखते हैं वीडियो को लाइक एंड से करते हैं आत्यात मे बेखते हैं उपरोक्त पवलिक स्कूल निम्न से किसका अलुपानन करता है तो यह एक पवलिक स्कूल के बारे में बताया गया है तो जैसे कि उसमें प्रतेक अक्षा में लगवद दो से तीन बच्चे क्या बिसेस आपशकता वाली बच्चे हैं और कुछ बच्चे कैं सार् क्लास में बैठकर पढ़ रहे हैं तो यह स्कूल क्या है किस चीज को अनुपालम कर रहा है यह कुश्चन पुछा कहा है तो फर्स्ट उसने समभैस्क सिच्छा सेकेंडर प्रत्व पूरक अधिगम सेकेंडर सतत एवम व्यापक आंगलन फोर्थ है समाविसिक अक्षा अगर हम इस प्रकार की बात करते हैं तो जैसे कि हम सारेक समाविसिच्छा का मतलब होता है कि जैसे कि उसमें सभी प्रकार के बच्चे पढ़ें सात्म बढ़ कर चाया वो सारिक विकलांग बच्चे हो या मांसिक विकलांग बच्चे हो बगर प्रत्य बच्चे की अकॉडिक सिच्छ प्रयोक किया जाए और प्रत्य बच्चे को समान अबसर दिये समझने के लिए पढ़ने के लिए और सीखने के लिए तो इसमाविसिक अक्षा का अनुपालन किया जा रहा है यहां पर इसना क्रेक्ट आंसर फॉर्थ वाला तो नेक्स वोशन देखते हैं वीडियो को लाइक एंट सेव करते हैं साथ आतमे गर्षण के विस्या में चर्चा करते हुए एक सच्छिका ने इस संगलपना की व्याख्या करते हुए बाउसे उदारण दिये इन में से कुछ ऐसे फदारण है जिनके में गर्षण देन में में उप्योगी उस चिकाने कक्ष्रह दिये गए नीचे दिये गowej हम तो कशे क्या है तो कोश biological के बता आम आएकंगे वीड़ीन की नौक और कागज के बीड़ गर्षन होने के कारण ही लिख पाते हैं। B.A. हम फर्स पर हमारे पैरों और फर्स के बीच गर्षन के कारण चल पाते हैं। C.A. उर्दादर उपर फैंकी गई कोई गैंद। गर्षन के कारण हमारे गर्षन के कारण ही हमारे पास बापस लोटती है। इस गर्षण के कारण ही हम किसी गतिसील बहान को ब्रेक लागा का रोकते हैं तो यह क्या करण देदी है दैनिक जीवन के तो ऑप्षण देखते हैं थोड़ा सा दिखाएंगे देखाएंगे आप यहां पर तो एवीडी ऑप्षण इस प्रकाद से देदी हैं नीचे देखते ह किया किया फॉलो कर रहा है जैसे जहां कि घरषण के कारण कि हम दो क्या करते हैं देख पाते हैं सब्सक्राइल हो गया हम पेंसे का उसकी नव्द पर लेख पाते हैं पैनニ की करदो पल्रेक है यह फॉलों कर रहा हैं अशर निच्ड पर चलने का नडब duasか का शर्टों है जैसे कि यहांपे बोला गया उर्त अदर फैक हुआ है हम और वो बापस लोट रही है तो वो भी क्या गरसर का कारड है जैसे कि उर्त अदर उपर फैक ही गई कोई गैंद गरसर के कारड हमारे पास यह बापस ही लोट आती है यह question यह बोला गया है C में, जैसे कि देखें D में, अगर गर्षड की कारण, हम किसी बतस्वान को ब्रेक लगा कर रोक पाती हैं, तो यहां पर तो यहां पर तो डाउट हो रहा हूं यह question में, क्योंकि यहां पर A follow कर रहा है, और जैसे कि एक बार चेकल नहीं से, जो भी चीज कर रहा है, तो A follow कर रहा है, और B follow कर रहा है, तो A और B यहां थर्ड में दे रहा है, तो इससा क्रेक्ट आंसर हमारा थर्ड ही होना चाहिए यह साब से, मगर फ्रिवी एक आप लोग चेक करना ऐसे, क्योंकि यहां पर जो हम बस्ते को जाब ऊपर फैक्त है, वो गुर्ता-क अब इससा क्या हुआ था, तो नेक्स देखते हैं, तो डावट फूल कोशन था यह, वीडियो को लाइक इससे करते हैं, एक पश्मीना साल लगवग सादर्ड सौर्टर को बरावर गर्म होती है, और एक सादर्ड पश्मीना साल को बनाने में हेतू, गंटों का समय लगता है पश्मीना साल होती है, जो कि लद्धाक वगरम रही आती है, और इस साल को बनाने में कितना समय लगता है, यह कुश्यन में पूछ जा रहा है, तो इसके अकॉड़ें बात किया है, तो लगवग 10 से 200 गंटों का टाइम लगता है, पश्मीना साल को बनाने में, उसलिदा क्र 10 से 200, थर्ड़तों नों बताई दिया है, 10 से 200, फोर्त है 6 से 200, इसलिदा क्रेक्टांस लोग हमारा है, डार्क लिए बिसे बताएं कि यह हमें कुश्यन थोड़ सा याद हो जाते हैं, यह रट्टे जाते हैं मालो, जैसे हमें ऑप्शन देखते हैं, इस परकार के इस परकार सामिल करती है, जैसे समूज चर्चा, समूपरियोजना, आद, उसकी सिखका सीखने के किस आयाम का अनुगमन कर रही है, सर्ता की सिखका है जो भिविन सामूज गत्विदिया कर रही है, जैसे समूज चर्चा, समूपरियोजना, तो उसकी सिखका है जो सीखाने के किन आयाम का अनुगमन कर रही है फर्ष्ट अप्सन है प्रित्यों गुता आधारित सीखना सेक्ड़ सामाजिक गतिविदी की रूप में सीखना थर्ड मरोंजन द्वारा सीखना फॉर्थ है बासा निर्देशन सीखना तो जैसे कि अगर देख जाए जो सिच्छ का है वो किया सरिता की स सम्मूग परियोजना के बारी मात करें तो इसका सामजिक गतिविदी के द्वारा रूप में सीखनी की परियोजना या अनुगमन कर रही है तो इसा क्रेक्ट आंसर हो जगा हमारा सेकींड बाला तो नेक्स्ट उसन दिखते हैं चैनल को सब्सक्राइब करने में प्रेस करने अर्ब और ये फशा या पायर जाता है कि में गाला में तो इसा क्रेक्ट रायक्त पर पताते हैं कि आपको जैसे ऑप्षण देखते हैं इस परकार की अन्सर देदें आप्की समय कहां पर बच्चत होगी बागे ज sätt हो ओसं फर्स्ट हैं सेकिंड ऊड़ीशा और थर्ड है रणाचर प्रदेस में, फोर्थ मेगाल, जैसे कि हमारा आंसर इस तरह करेक्ट हो जागा मेगाल है, भारत के मेगाल राज्जी में यह पाया जाता है, इस तरह करेक्ट अंसर हो जाएगा, तो नेक्स टोशन दिखते हैं, उसे चुनिए जो अन्यों से भिन है, हम उसे चुनिए जो अन्यों से अलग है, तो फ्रस्ट है ग्रीज, सेकंड है पेट्रोल, थर्ड है कोईला, फूर्थ है पेराफिन, मॉम, तो जैसे कि हमें क्या अलग को चुनिए तो अगर हम बात करें, यहां पर ग्रीज, कोईला, और पेराफिन, मॉम, तो यह हमें खनिश सबसे अच्छा समय है बिहार के गाउं के लोग है जो किशान है वो अत्रिक ध्रंकवाने के लिए मदमक्खी पालन करते हैं वो समय सबसे बेटर कौन सा होगा मदमक्खी पालन के लिए कुश्ण भी पूचा गया तो फर्स्ट अप्स ने जुलाई से दिसंबर से अक्टूबर से दिसंबर थर्ड है मार्च से सरी जनवरी से मार्च फोर्ट है अ बारबार अगाने और बहुत से बसे उपयोग करने से मि ने किसी वित्यश्वसल के लिए उपयोगी जाती है शेकी ही सचय की लिए उपयोग जाती है थरौई अरोब जाती है फोर्ट है Pan сил हो जाती हें कि एक ही प्रकारगी पासल अगर बारबार bug हॉआएंगे एक ही गेतमिया उस भूवी पर तो वो क्या है भूमी बंजर हो जाएगी क्या हो जागी बंजर हो जाएगी तो इसले क्रेक्ट रांस ओज़ागा वारा फोर्ट वाला तो नेक्स आश्यों देखते हैं वीडियो को लाइक एंड से गते हैं आप चैनल को सब्सक्राइब कर रहे यहां पर लड़ा के मकांउं की विसष्ता चुनियें यहां पर लड़ा की मकांणों की विस्ष्ता चॉंस करने के लिए लुए रहा है यहां पर पेड के तरव से बनी लक्डी की डालू चते B. निचली, मंजल में कोई खड़की नहीं, C. पत्थर, मिट्टी और चूने से बनी दीवार है, D. लकडी के फर्स, यहाँ पर चॉइस करने हैं, आपके कथन दीएंगे, बिसेस प्रगार की चीज़ें दीएं, जसके आपर बात करते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर जैसके दे कि निचली मंजल पर क्या कोई खड़की नहीं होती है, यहाँ पर जानवरों के चार रखने की या जानवरों रखने की बिवस्ता होती है, दूसरा हम देखते हैं, D. लकडी के फर्स होती है, लकडी के बेस होता है, फर्स जो बना जाते हैं, वो लकडी के बने होती है, यहा सेकंड तो वीडियो को लाइक ईंड सेवर करें अपनी दोस्तों साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें लाइग प्रेस्ट करें जिसे आपको अपके बीडियो देंगे नेक्स्ट ओशन देखते हैं प्राणी जीलों के निर्माड करने में सायक है जो प्राणी जीले हैं जो बंद कार पर पहुंच गी है उन्हें क्या निर्माड कराना उन्हें खिटा करना कि वहां पर क्या पानी खिटा होता है और जल से खिटा होने से क्या शन्पा के आश्पा से लोगों पानी मिलता है किसानों को सचाए कि लिए पानी मिलता है तो शन्हयाई का पर तर लेंग tapping किससे आपको अगाई मूरू मिलती रहेंगी जब भी इस इजट पर इचाओं की डेटा आती हैं आपको बता देंगे जहें दोस्तों बंदे मात्रम